Hello guys, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं class 11th की एक बहुत ही प्यारी सी poem जिसका नाम है childhood, और आज हम पढ़ेंगे इससे short question answer को, क्योंकि हम यहाँ पर poem की समरी को रीड ऑलरेडी कर चुके हैं। यहाँ पर हमने स्टेंजा को, central idea को, सभी चीज़ों को कंप्लीट कर लिया है। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, वहाँ से आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है, identify the stanza that talks of each of the following. कुछ वर्ड्स यहाँ पर दिए गए हैं जैसे कि इंडिविजुअलिटी, रैशनलिज्म और हाइपोक्रेसी, ये किस स्टेंजा से जुड़े हुए हैं। तो देखिए यहाँ पर वर्ड्स दिए गए हैं, इंडिविजुअलिटी दिया गया है स्टेंजा 1 से, रैशनलिज्म दिया गया है स्टेंजा 2 से और हाइपोक्रेसी दिया गया है स्टेंजा नंबर 3 से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is poet's attitude towards the adults. Adults के बारे में पोएट का के तरफ पोएट का क्या एटीट्यूड है। तो देखिए यहाँ पर बताया गया है, the poet is deeply hurt by the double standard. Double standard means दोगलापन। तो देखिए जो पोएट है वो बहुत ही हर्ट है इस चीज़ से, बहुत ही दुखी हैं। लोगों के जो लोग अडल्ट हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, जब वो दोगलापन दिखाने लग जाते हैं। They preach love but they behave just contrary, यानी कि वो दिखावा और उपदेश क्या देते हैं प्यार का, कि हमें सभी को प्यार से रहना चाहिए, जबकि वो इसके विरुद्ध बिहेव करते हैं, बिल्कुल ऐसा बिहेव वो नहीं करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what according to the poem is involve in the process of growing up. मतलब जैसा कि poem में दिखाया गया है तो ग्रोइंग अप की क्या प्रोसेस है, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पर देखने को मिलती हैं। तो देखिए the process of growing up is sadly marked by departure of childhood. सबसे पहले तो जब हम बड़े होते हैं तो वो चिन्हित करता है कि वो childhood से अलग हो रहा है, वो इंसान जो ग्रो हो रहा है। This loss is somewhat compensate, compensated by the sense of individuality and the develop of rational thinking. तो देखिए यहाँ पर बताया जाता है कि जैसे जैसे ये लॉस होता है ना, तो कुछ हद तक वो हमारी जो व्यक्तित्व की कमी है ना उसको पूरा कर देता है। जैसे हम बड़े होते हैं तो हमारे अंदर एक अलग ही पर्सनैलिटी आ जाती है, और यहाँ पर बताया गया है कि विवेकशीलता हमारे अंदर आ जाती है। रेस-, रैशनल मीन्स होता है विवेकशील, तो हमारी जो सोच होती है ना उसमें विवेकशीलता आ जाती है। Then One tend to understand the hypocritical hypocritical nature of adults. Hypocritical होता है ढोंगी, पाठ, पाखंडी, ये सारी चीज़ें। तो वहीं पर समझ आ जाने लगता है कि जो अडल्ट है ना, उसका नेचर कैसा होता है, वो ढोंगी होता है नेचर से। यानी कि जब हम छोटे होते हैं, बचपना होता है, तो जो उसके मन में होता है ना, वही फेस के ऊपर होता है। बट जैसे अडल्ट होने लगते हैं ना, बड़े होने लगते हैं, एक तरफ तो बताया कि उसके अंदर व्यक्तित्व आ जाता है, विवेकशीलता आ जाती है, वहीं दूसरी तरफ वो ढोंगी भी बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the poet's feeling toward childhood. अब childhood की तरफ पोएट्स की क्या फीलिंग्स हैं? The poet firmly believes that childhood is the most precious and beautiful stage of the life. तो देखिए यहाँ पर जो पोएट है उनका दृढ़ विश्वास है कि जो childhood है ना, वो एक बहुत ही कीमती और बहुत ही सुंदर स्टेज है जीवन की। It is marked by innocence, purity and happiness. यहाँ पर हमें क्या देखने के लिए मिलता है? इनोसेंस, मासूमियत, शुद्धता और खुशी देखने को मिलती है, क्योंकि वहाँ पर जो बच्चे होते हैं ना, उनमें किसी चीज़ की मिलावट नहीं होती है। वो ये नहीं दिखाते कि हम जो है बाहर से कुछ और हैं, अंदर से कुछ और हैं, तो उनके अंदर बहुत ज़्यादा मासूमियत होती है। However, this innocence and purity is lost with the passage of time. हालांकि ये जो इनोसेंस है, ये जो प्योरिटी है, ये समय के गुजरने के साथ साथ खो जाती है। And is replace by maturity and critical thinking. और ये किस में बदल जाती है? ये मैच्योरिटी में बदल जाती है और हमारे जो विचार होते हैं ना, वो आलोचनात्मक हो जाते हैं। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, which do you think are the most poetic lines, why. कौन सी लाइन जो है वो ज़्यादा पोएटिक है और क्यों है? तो देखिए यहाँ पर कुछ लाइन दी, दो लाइनें यहाँ पर दी गई हैं। I went to some forgotten place that is hidden in a child's face. तो ये जो लाइन है इनके बारे में बताया गया है कि ये मोस्ट पोएटिक लाइन है। Actually these are the line that beautifully sum up. तो ये वो लाइन है जो क्या करती हैं, हमें बताती हैं, हमें, अ, poem की थीम को बताती हैं। These have a meta, metaphoric meaning too. इनके अंदर एक मेटाफरिक मीनिंग भी है। The infant, the infant's innocent face hide many things behind its smile. तो यहाँ पर बताया गया है कि जो इन्फेंट होता है ना, उसका फेस होता है, उसकी मुस्कान के पीछे बहुत सारी चीज़ें छुप जाती हैं। Beside perfect rhyming words, place and face lend musical effect to this line. और दूसरी तरफ यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर राइमिंग वर्ड यूज़ किए गए हैं, जैसे कि प्लेस और फेस को राइम किया गया है और ये म्यूजिकल इफेक्ट देते हैं।
नेक्स्ट है, what do you think the poet has developed a dislike for adults? आपका क्या विचार है, आप क्या सोचते हैं कि जो पोएट हैं वो डिसलाइक करते हैं अडल्ट्स को? गिव एग्जाम्पल्स, हमें यहाँ पर एग्जाम्पल्स भी देने हैं। देखिए, the poet is quite hurt by double standard of the adults. जो अडल्ट्स हैं, बड़े लोग हैं, उनके, उनका जो दोगलापन है ना, वो बिल्कुल भी पसंद नहीं है पोएट को, उससे वो हर्ट होती हैं। They always preach love but they behave contrary to what they say. तो देखिए, वो उपदेश तो देते हैं प्यार का कि हमें सभी को एक साथ प्यार से रहना चाहिए, अपने छोटों को उपदेश देते हैं ना, बट वे उसके विरुद्ध व्यवहार करते हैं जैसा कि वो कहते हैं। This hypocrisy develops a dislike for them in the poet's mind. और उन्हीं की ये जो हाइपोक्रेसी है ना, ये इसी की वजह से पोएट उन्हें डिसलाइक करते हैं। उनके माइंड में वो बैठा हुआ है कि वो लोग अच्छे नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, does the poem involve any change of thought, explain. तो देखिए यहाँ पर बताना है कि क्या हम poem के अंदर विचारों के बदलाव को देखते हैं, वो हमें एक्सप्लेन करना है। The poem beautifully expresses the change of thoughts from when to where. तो जैसा कि हमने poem को पढ़ा था ना, तो पहले तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि कहाँ, कब मेरा बचपन चला गया, लेकिन बाद में जो क्वेश्चन हो जाता है वो हो जाता है कि कहाँ मेरा बचपन चला गया। तो यहाँ पर यही बताया गया है कि poem जो है ब्यूटीफुली एक्सप्रेस करती है इस चेंज को, व्हेन से वेयर में पहुँच जाती है। Initially the poet want to seek an answer as when he lost his childhood. मतलब जैसे ही शुरुआत होती है ना poem की, तो शुरुआत में पोएट क्या सीख कर रहे होते हैं, क्या किस क्वेश्चन का आंसर पूछ रहे होते हैं कि उनका बचपन कब चला गया, ठीक है। And later want to know where he had lost his child. लेकिन लास्ट में क्या होता है कि उन्हें जानना होता है कि उनका बचपन कहाँ चला गया, क्योंकि वो उन्हें ये तो पता चल जाता है कि उनका बचपन कब चला गया, लेकिन कहाँ चला गया, अब क्वेश्चन उठ जाता है ये। Finally he concludes that his childhood lies in the innocence of an infant. तो एक इन्फेंट की इनोसेंस में उनका बचपन चला गया, कॉन्क्लूजन निकल कर आता है फिर लास्ट में ये। आगे देखते हैं, what does the poet, why does the poet not believe in the existence of hell and heaven. तो हेल और हेवन के होने में पोएट विश्वास क्यों नहीं करते हैं? तो देखिए, the poet does not believe in the existence of hell and heaven. तो हेल और हेवन के अस्तित्व में पोएट को बिल्कुल भी विश्वास नहीं है, because, because he does not find any mention of these places in the book of geography. क्योंकि जैसे वो बड़े होते हैं ना, तो वो कहते हैं कि मैंने ज्योग्राफी की बुक पढ़ी और ज्योग्राफी की बुक में ऐसी जगहों के कोई नाम नहीं है, ऐसी जगह है ही नहीं है। The books of the earth place, जहाँ पर अर्थ के बारे में बताया जाता है कि धरती पर ये ये जगह है, तो उस ज्योग्राफी की बुक में हेल और हेवन नाम की कोई जगह है ही नहीं। अब बताया गया है कि उन्होंने क्या सुना था उसके बारे में। The child has heard several times the mention of hell and heaven from his elders. तो जो बच्चे होते हैं ना, जब एक बच्चा होता है तो उसके जो एल्डर्स होते हैं वो उसे बार बार डराते रहते हैं हेल और हेवन का नाम लेकर। These elder do so in order to include moral values among children. और मोरल वैल्यूज़ को डेवलप करने के लिए ये कहानियाँ उन्हें सुनाई जाती हैं। कौन सी, आगे पढ़ते हैं। While hell stand symbolic of the punishment for evil deeds. और उन्हें बताया जाता है कि आप अगर बुरे काम करेंगे तो बुरे काम का सिंबल क्या है, बुरे काम करने से वो हेल में जाएँगे, नर्क में जाएँगे। पनिशमेंट के तौर पर जो उन्होंने बुरे काम किए हैं ना, तो उनकी वजह से उन्हें पनिशमेंट मिलेगा और वो नर्क में जाएँगे। Heaven is reward for the good deeds. और उन्हें बताया जाता है कि जो हम, जब हम स्वर्ग में जाएँगे तो वो इनाम होगा हमारे अच्छे कामों का। तो देखिए, innocent kid begin to believe the existence of hell and heaven. तो कह रहे हैं कि वो जो बेचारे इनोसेंट बच्चे होते हैं ना, किड्स होते हैं, वो हेल और हेवन पर विश्वास करने लग जाते हैं in this world. But as they grow up to study geography, लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते हैं वो ज्योग्राफी को पढ़ते हैं, they learn that these two places are only virtual. तो उन्हें क्या पता चलता है, उन्हें पता चलता है कि ये दोनों जो जगह है ना, ये वर्चुअल है, बस आभासी है, इनका हमें आभास होता है in nature and do not exist anywhere in the physical world. और वो जान जाते हैं कि संसार में ये चीज़ें नहीं हैं, फिजिकली ये चीज़ें नहीं हैं। तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, what all he all of his is lost with the loss of childhood. मतलब बचपन खोने के साथ साथ क्या सारी चीज़ें लॉस्ट हो जाती हैं। Childhood is mark by innocence, purity, trust, trust and adults and gullibility. तो देखिए यहाँ पर बताया गया है कि जो childhood है ना, वो किसे चिन्हित करता है? वो मासूमियत को, शुद्धता को, विश्वास को, ये सारी चीज़ें चिन्हित करता है, ठीक है। और वो जो है विश्वास करने लग जाता है अडल्ट पे। When one enters into the adulthood, लेकिन जब कोई अडल्टहुड में एंटर करता है, यानी कि बड़ा होने लगता है, all these divine qualities are lost, और ये सभी जो डिवाइन क्वालिटीज़ हैं, ये जो पवित्रता है ना, ये चली जाती है। And the child understand the pretence, और वही बच्चा जो अब अडल्ट बन चुका है वो बहाने बनाना शुरू कर देता है, दूसरों की आलोचनाएँ करना शुरू कर देता है, और वो जो बिल्कुल मासूमियत होती थी ना उस फेस के ऊपर, वो डबल फेस हो जाता है नेचर से, ठीक है। और यही नेचर यहाँ पर बताया गया है कि अडल्ट्स इसी तरह के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the difference between childhood and adulthood. Childhood में और, और अडल्टहुड में क्या डिफरेंसेस हैं? तो देखिए, the childhood is full of innocence, purity, trust on adults. तो देखिए, बचपन में जो बच्चा होता है ना, वो मासूमियत से भरा होता है, उसमें प्योरिटी होती है, वो बिल्कुल सच बोलता है और विश्वास करता है अडल्ट्स के ऊपर। A child is unable to distinguish between right and wrong. अब बच्चा जो है वो कंपैरिजन नहीं कर पाता है कि क्या सही है क्या गलत है, उसे नहीं अंतर का पता होता है। However childhood bring maturity, individuality and critical thinking. जबकि जो अडल्टहुड है वहाँ पर मैच्योरिटी आ जाती है, एक व्यक्तित्व आ जाता है और उसके जो विचार होते हैं ना वो आलोचनात्मक हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपके सभी short question answer होते हैं कंप्लीट। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड सॉरी फॉर दैट, आजकल मेरा गला थोड़ा ख़राब है तो वीडियोस में आपको साउंड जो है, वॉइस थोड़ी डिफरेंट लग रही होगी, सॉरी फॉर दैट। ओके, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।